Welcome student. तो यहाँ पे हमारे पास halo alkane halo arene class twelve के NCERT Exemplar के अंदर का क्वेश्चन। क्वेश्चन देखो, match the reaction given column one with name given column. यहाँ पे कॉलम वन के अंदर रिएक्शन दिया है, कॉलम टू के अंदर यहाँ पे नया साइंटिस्ट का नाम है यहाँ पे, और वो यहाँ पे मैच करना है कौन से साइंटिस्ट के लिए कौन सी रिएक्शन यहाँ पे मैच हो रही है। तो देखो यहाँ पे पहला जो कॉलम है उसके अंदर पहली जो रिएक्शन यहाँ पे देखो अरिल हलाइड है, ये ग्रीन यहाँ पे आपका अल्किल हलाइड है, सोडियम के प्रेजेंस में रिएक्शन किया है। तो यहाँ पे अल्किल हलाइड अरिल हलाइड, तो इसका मतलब यहाँ पे सोडियम है, इसका मतलब ये कौन सी रिएक्शन है, यहाँ पे Wurtz Fittig reaction है। तो फर्स्ट जो हो जाएगा यहाँ पे बी के लिए रूट Fittig reaction. तो यहाँ पे फर्स्ट यहाँ पे मैचिंग हो गया रूट Fittig reaction. सेकंड यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे टू मोल ऑफ यहाँ पे अरिल हलाइड है, सोडियम है, यहाँ पे इथर है, यहाँ पे ऊपर भी यहाँ पे इथर वाली कंडीशन थी। अब यहाँ पे two mole of aryl halide two mole of sodium, इसका मतलब ये Fittig reaction हो जाएगी। तो यहाँ पे जो आपका सेकंड रहेगा वो यहाँ पे फर्स्ट के लिए मैच हो जाएगा। तो देखो उसके बाद यहाँ पे मतलब थर्ड जो रिएक्शन है उसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका है बेंजीन डाइजोनियम हलाइड, तो सॉल्ट है दिस, और इसके अंदर क्या डाला हुआ है C U two C L two, मतलब यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे आपको हैलोजन यहाँ पे क्लोरीन मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं सी you to x to या यहाँ पे C U two C L two, तो यहाँ पे आपको हैलोजन मिलेगा। ये जो रिएक्शन है Sandmeyer reaction है। तो थर्ड यहाँ पे मैच हो जाएगा किसके लिए, डी के लिए, तो थर्ड का रहेगा डी। और यहाँ पे लास्ट यहाँ पे देख सकते हैं C two H five C L plus N A I dry acetone के अंदर है हैलोजन एक्सचेंज वाली रिएक्शन देख सकते हैं, और N A I dry acetone यहाँ पे देख सकते हैं आयोडाइड फॉर्मेशन की बेस्ट मेथड है। C two H five I यहाँ पे मिला है, इसका मतलब एक Finkelstein reaction है। तो Finkelstein reaction मतलब यहाँ पे फोर्थ जो है वो सी के लिए यहाँ पे मैच हो जाएगा। देखो तो I hope आप इस क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे समझ गए होंगे। I hope understand explanation. Thank you.